गाइस, आज हम आपको एग्जामिनेशन कैप्सूल में एक ऐसा कैप्सूल देने वाले हैं जिससे आपके Board Exam में हमेशा तीन से पाँच अंक के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यह क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सभी के Board Exam को लेकर और आप सभी लोगों को तैयार कर लेना चाहिए। यह क्वेश्चन काफ़ी स्टूडेंट के द्वारा काफ़ी दिनों से हमसे पूछा जा रहा था, तो फाइनली आज इस क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं। और मैं ये कहता हूँ, आप इससे पहले ये क्वेश्चन पढ़े थे या फिर नहीं पढ़े थे, आप इससे पहले physics पढ़े हो या फिर नहीं पढ़े हो, लेकिन इस क्वेश्चन को आप पढ़ सकते हो, आसानी से आपको समझ में आएगा और Board Exam में तीन से पाँच नंबर कंप्लीट हो जाएगा। क्वेश्चन है लॉजिक गेट से संबंधित, यानी लॉजिक गेट के बारे में हम सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे जो क्वेश्चंस आपके Board Exam में अभी तक पूछे गए हैं और पूछे जाएंगे। logic gates के पूरे कंसेप्ट को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो गाइस देखिए, आज का ये लेक्चर स्टार्ट करते हैं। करने से पहले आप सभी लोग एक फ्रेश पेज निकाल लीजिए अपने कॉपी से, क्योंकि मैं logic gates के बारे में जो चीज़ें लिखाऊंगा, बुलियन व्यंजक, सत्यता सारणी और ग्राफ ग्राफ, ये चीज़ें अगर आप एक जगह लिखे रहोगे तो दो तीन दिन बाद इसका रिवीजन कर लोगे तो एग्जाम के टाइम में आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा, याद रहेगा आपको। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। गाइस देखिए, गेट्स बताने से पहले आपको दो तीन चीज़ें जो बेसिक चीज़ें हैं ये मैं आपको बता दे रहा हूँ। देखिए, सिग्नल आपके दो तीन प्रकार, दो प्रकार के होते हैं। एक तो सिग्नल इस प्रकार से होता है, ऐसे चलता है, ठीक है। एक सिग्नल इस तरह से होता है जो कि इस तरह से चलता है, ऐसे इस तरह से चलता है। तो इस सिग्नल को कहते हैं डिजिटल सिग्नल। डिजिटल सिग्नल इसे हिंदी में क्या कहते हैं मुझे याद नहीं आ रहा है, और इसे कहते हैं एनालॉग सिग्नल। ये डिजिटल सिग्नल होता है और ये एनालॉग सिग्नल होता है, ये एनालॉग सिग्नल होता है और ये डिजिटल सिग्नल होता है। तो logic gates जो होते हैं, समझना ज़्यादा ध्यान से, ये डिजिटल सिग्नल के लिए काम करते हैं। क्वेश्चन पूछ देता है कभी-कभी बहुविकल्पी के रूप में कि लॉजिक सिग्नल काम करते हैं किसके रूप में, डिजिटल सिग्नल के रूप में, एनालॉग सिग्नल के रूप में, या फिर इसमें से कोई नहीं, इस तरह से, या दोनों के लिए। इस तरह से चार ऑप्शन देकर क्वेश्चन पूछ ले लिया जाता है कि लॉजिक गेट किसके लिए काम करते हैं, तो यह डिजिटल सिग्नल के लिए काम करते हैं। ये क्वेश्चन आप तैयार रखना और इसे समझना आप लोग, ठीक है। अभी आपको ग्राफ भी मैं बनाऊंगा। देखिए, जो लॉजिक गेट होता है, सबसे पहले आप लोग हेडिंग डालिए लॉजिक गेट। गेट आप इसे लिख सकते हो यहाँ पर, यह, यह डिजिटल सिग्नल के लिए, के लिए कार्य करता है। यह डिजिटल सिग्नल के लिए कार्य करता है। किसके लिए कार्य करता है? यह डिजिटल सिग्नल के लिए कार्य करता है, ठीक है। अब यह लॉजिक गेट में जो इनपुट होते हैं, देखिए दो चीज़ें होती हैं, एक तो होता है आपका इनपुट और एक होता है आउटपुट। सर ये इनपुट आउटपुट क्या होता है, इसके बारे में जरा मुझे बताओ। देखो सीधी सी बात है, जो आप पढ़ाई कर रहे हो अपने ऊपर समझना, इस समय जो आप पढ़ाई कर रहे हो यह आपका इनपुट है। जब आपका परसेंटेज आएगा तो वह आपका आउटपुट होगा, यानी जो अंदर जा डालते हो, जो जमा करते हो। मान लीजिए बैंक है, बैंक में आपने पाँच सौ रुपये जमा किए तो एक साल में आपको मालूम है इंटरेस्ट लगता है, करीब इसमें चार और परसेंट की इंटरेस्ट लगता है। तो मान लीजिए पाँच सौ से आपका पाँच सौ दस रुपये बढ़कर हो जाता है एक साल में, ठीक है। तो ये पाँच सौ दस रुपये जो बढ़ता है ये आउटपुट होगा और ये आपका इनपुट होगा, ठीक है, ये आपका इनपुट होगा। इस समय आप पंद्रह पंद्रह घंटे कड़ी मेहनत के साथ में पढ़ाई कर रहे हो और जब आपका रिजल्ट आता है तो आपका आता है नाइन्टी फाइव परसेंट। तो आपका ये पंद्रह परसेंट जो पढ़ाई कर, पंद्रह घंटे की जो पढ़ाई का ये आपका इनपुट था और आउटपुट आपका नाइन्टी फाइव परसेंट है। तो इनपुट का मतलब यह है जो आप भेज डालते हो, आउटपुट का मतलब जो बाहर निकलता है। तो लॉजिक गेट में इनपुट और आउटपुट के बीच में संबंध जो बताता है उसे बुलियन व्यंजक कहते हैं। अभी आपको समझ में आएगा। बुलियन व्यंजक का अगर डेफिनेशन पूछे तो आप क्या लिखोगे? बुलियन व्यंजक हेडिंग डालकर लिखोगे, बुलियन व्यंजक क्या होता है। बुलियन व्यंजक, बुलियन व्यंजक क्या होता है? यह इनपुट तथा आउटपुट के बीच में संबंध बताता है। वह व्यंजक, वह व्यंजक जो इनपुट तथा आउटपुट के बीच में संबंध बताता है, बताता है, उसे क्या कहते हैं? बुलियन व्यंजक कहते हैं। अब बात करते हैं लॉजिक गेट की। देखिए लॉजिक गेट जो होता है यह वैसे तो तीन प्रकार का होता है, बेसिक लॉजिक गेट और पूरे लॉजिक गेट की बात करें तो वह आपके पांच प्रकार के हो जाते हैं। लॉजिक गेट जो है आपका अभी तीन प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? मुख्यतः, मुख्यतः लॉजिक गेट, गेट तीन प्रकार के होते हैं।
के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। वैसे होते हैं पांच प्रकार के, लेकिन मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। बाकी दो प्रकार जो होता है इन्हीं प्रकारों से मिलकर बना होता है। कैसे बनता है ये सभी चीज़ें आपको मैं बताऊंगा। कौन कौन से होते हैं? पहला तो आपका ऑर गेट होता है, दूसरा नॉर गेट होता है, ना सॉरी दूसरा आपका एंड गेट होता है और तीसरा आपका नॉट गेट होता है। ये तीन गेट होते हैं लॉजिक गेट के, जो मुख्यतः बेसिक गेट है। इसके अलावा दो गेट होता है, नॉर गेट और नैंड गेट, जो कि इन गेटों से मिलकर बना होता है। पहले हम इन तीनों गेटों के बारे में पढ़ेंगे। देखिए सबसे पहले इसे हम तीन भागों में बांट देते हैं। आप भी ऐसा करना, तीनों एक साथ पढ़ेंगे तो आपको हमेशा के लिए याद होगा, ठीक है। देखिए सबसे पहले हम लोग और गेट के बारे में पढ़ते हैं, और गेट के बारे में। उसके बाद हम लोग एंड गेट के बारे में पढ़ेंगे, फिर नॉट गेट के बारे में पढ़ेंगे। अब एक चीज़ ध्यान देना, देखिए जो आपका सिग्नल होता है दो प्रकार का होता है। सिग्नल दो प्रकार का होता है, एक जीरो एक वन। जैसे देखिए आपको मैंने बताया था जो गेट होता है, यहाँ पर समझना जरा, जो गेट होता है ये दो सिग्नल के लिए ऐसे इस तरह से आपका गेट के सिग्नल होते हैं, ठीक है। इसी तरह से गेट के सिग्नल होते हैं ना, मैंने आपको बताया ना इस तरह से गेट के सिग्नल होते हैं, ये तो मैंने आपको भी बताया था ना, इस तरह से सिग्नल होते हैं। आपका ये जीरो होता है, सॉरी जीरो यहाँ पर होता है, वन होता है। देखिए अगर इसमें क्या होता है कि आपके सीधे सीधे समझना सभी लोग कि अगर वन होगा तो आप कंडीशन क्या होगा, ऑन होगा। अगर जीरो होगा तो कंडीशन ऑफ होगा। अगर आपके घर में जो स्विच लगा हुआ है उस स्विच को अगर आप ऑन कर देते हो तो वन हो जाता है, अगर ऑफ कर देते हो तो जीरो हो जाता है। बात समझना, स्विच को ऑन कर देते हो तो वन हो जाता है, ऑफ कर देते हो तो जीरो हो जाता है। अगर ऑन होगा तो वन होगा, ऑफ होगा तो जीरो होगा। बात समझ में आई? अगर ऑन होगा तो वन होगा, ऑफ होगा तो जीरो होगा। अभी इस बात को अच्छे से हम लोग अप्लाई करेंगे। आइए देखते हैं। देखिए जो नार गेट होता है, ठीक है, नार गेट जो होता है, सॉरी आर गेट होता है, इसका जो आपका आर गेट का जो आपका सिंगल क्या प्रतीक होता है, प्रतीक प्रतीक सिंबल या प्रतीक जो होता है इस तरह से होता है, इस तरह से यहाँ पर दो लगे होते हैं इनपुट और ऐसे होता है, ठीक है, और ऐसे आउटपुट वाई होता है, ठीक है। ये आपका ऑर गेट का क्या होता है, प्रतीक होता है। अगर आर गेट की बुलियन व्यंजक की बात करें, बुलियन व्यंजक, बुलियन व्यंजक, बुलियन व्यंजक की बात करें तो मैंने आपको वही बताया था कि बुलियन व्यंजक क्या होता है, वह इनपुट और आउटपुट के बीच में संबंध स्थापित करता है। जरा सोचना यहाँ पर इनपुट कौन सा है, ए और बी इसमें जा रहे हैं, और आउटपुट कौन सा है, वाई है। तो यह जो बुलियन व्यंजक होगा इनपुट और आउटपुट के बीच में संबंध स्थापित करेगा, y is equal to A plus B होता है। ये किसके लिए होता है, यह आपके और गेट के लिए होता है। ये किसके लिए होता है, और गेट के लिए होता है। एक चीज ध्यान देना आप लोग कभी कि अगर आप जीरो में वन जोड़ोगे तो क्या होगा, वन आएगा। अगर आप वन में जीरो जोड़ोगे तो क्या आएगा, वन आएगा, ठीक है। यानी अगर कोई ऑफ कंडीशन है, दूसरा ऑन कंडीशन है तो पूरा ऑन होता है। अगर वहीं पे वन है और दूसरा ऑफ है तो वन होता है, ठीक है। अगर जीरो में जीरो जोड़ोगे तो वन होगा। अगर यहाँ पे वन में वन जोड़ोगे तो क्या होगा, टू होगा, नहीं वन होगा। सॉरी, जीरो में जीरो जोड़ने पे जीरो होता है, ये वन होता है, ठीक है, वन होगा। सर ये क्यों वन में वन जोड़ा जाता है, वन होता है? देखिए होता क्या है इसमें, अगर आप एक परिपथ में ऑन किए हो, दूसरे को भी ऑन कर दोगे तो दोनों ऑन ही होंगे ना, तो लाइट जलेगी और वन ही होता है, इसमें दो नहीं होता है। मैंने आपको बताया बाइनरी नंबर सिस्टम में दो ही शब्द होते हैं, जीरो और वन, वन और जीरो, ठीक है। तो इसमें वन वन जुड़ता है तो वन होता है, टू नहीं होता। इस बात को ध्यान रखना, यहाँ पर प्रयोग होगा, ठीक है। अब देखना, ये तो आपका पूरा सिस्टम हुआ, बुलियन व्यंजक हो गया। अब हम क्या करते हैं, इसका हम लोग सत्यता सारणी बनाते हैं। सत्यता, सत्यता सारणी, सत्यता सारणी बनाते हैं। सत्यता सारणी में क्या होगा, इसमें दो व्यंजक होंगे, ए होगा, बी होगा और वाई होगा, ए प्लस बी। अगर मान लेते हैं हम लोग इस तरह से, इसका ग्राफ भी हम आपको बनाकर दिखाएंगे, ठीक है, नीचे दिखाई दे रहा होगा ना, ठीक है, चार होगा, ठीक है। देखिए मान लेते हैं आपको ए में आप कनेक्शन दे दिए, ए के लिए वन है और बी के लिए जीरो है, तो यहाँ पर इसमें देखिए ए के यहाँ पर वन रखिए और बी के यहाँ पर जीरो रखेंगे, तो जीरो में वन जुड़ेगा तो क्या होता है, वन आता है, तो यहाँ पर A plus B Y is equal to one होगा। तो इसमें क्या कंडीशन होगा, ये ऑन कंडीशन होगा, यानी इस समय लाइट जाएगी। अगर मान लीजिए ए पर जीरो है और बी पे वन है तो क्या होगा, ए पर जीरो कर दीजिए, बी पर वन कर दीजिए और बीच में प्लस करिए तो ये भी वन होगा। तो इस ये भी ऑन कंडीशन है, वन है, लाइट जाएगी। अब मान लीजिए कि यहाँ पर आपको ए पर जीरो है और बी पर भी जीरो है, दोनों पर जीरो है, यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर जीरो, तो जीरो में जीरो जुड़ता है तो क्या होता है, मैंने आपको बताया जीरो होता है, तो यहाँ पर जीरो होगा। ये भी ऑन कंडीशन होगा लेकिन ये ऑफ कंडीशन होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आप सभी लोग देखना ध्यानपूर्वक यहाँ पे, अगर ए को ऑन किए बी को ऑन किए, दोनों ऑन हो गया तो बीच में प्लस है तो ये आपका दो नहीं हो जाएगा, वन ही रहेगा। तो ये आपका इसकी सत्यता सारणी होती है। इसमें क्या होता है, जब आप, जब आपका दोनों जीरो जीरो होगा तो जीरो आता है और इस कंडीशन में यह आपका बंद होता है। तो आर गेट की सिंबल ये हुआ, बुलियन व्यंजक ये हुआ, y is equal to A plus B, और सत्यता सारणी ये हुआ, जिसमें आपका वन है जीरो के साथ अगर क्रिया करेगा तो वन होगा, अगर वन वन जीरो वन तो वही मतलब हुआ, जीरो जीरो तो जीरो होगा, वन वन तो वन होगा। ठीक है, ये आपका और गेट का सिस्टम हुआ। एक बार इसे नोट करिए आप सभी लोग, तो नए गेट को समझते हैं। अगर सभी चीज़ें अगर आप समझ लोगे तो पूरी चीज़ें आपको समझ में आने लगेंगी। नोट करिए आप सभी लोग, तो अभी मैं आ रहा हूँ। बोलिए समझ में आ रहा है कि नहीं आप लोगों को? आ रहा होगा, बात को समझिएगा, ये सिग्नल वाला चीज़, ठीक है। अब जरा मुझे आप लोग बताइए, अगर वन में जीरो का मल्टीप्लाई किए, डॉट किए मतलब गुणा किए, तो क्या होगा, जीरो होगा या फिर वन होगा? सही बताया आपने, जीरो होगा। कुछ लोगों ने सही बताया कि जीरो होगा, जीरो ही होगा। अगर वन जीरो में वन का गुणा किए तो सर क्या इसको आगे लिखें या इसको आगे लिखें, मतलब तो वही होगा ना, जीरो होगा। अगर वन में वन का मल्टीप्लाई करें तो क्या होगा, वन होगा। ये आपका याद रखना, ये यहाँ पर यूज आएगी। देखिए नैंड गेट का अगर सिंबल की बात करें, प्रतीक की बात करें, प्रतीक की बात करें तो नैंड गेट की प्रतीक इस तरह से होता है। ये डी होता है ना, ये डी लास्ट वर्ड इसी के अनुसार होता है। इसमें दो आपके सिग्नल इस तरह से इनपुट होते हैं, ए और बी इस तरह से इनपुट होते हैं, और आउटपुट यहाँ पर वाई होता है। अगर इसके बुलियन व्यंजक की बात करें, किसका, बुलियन व्यंजक की, बुलियन, बुलियन व्यंजक, बुलियन व्यंजक की बात करें तो इसका होता है y is equal to A dot B. ये आपका इसका बुलियन व्यंजक होता है, किसका, इस एंड गेट की। ठीक है, अगर इसकी सत्यता सारणी की बात करते हैं, सत्यता सारणी आप मेरे साथ साथ बनाना समझ में आएगा। अब इसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले देखिए ये ए हो गया, ये बी हो गया, और ये y is equal to A into B हो गया। ठीक है, ये आपका सत्यता सारणी है। देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, ए को जीरो रखते हैं, यानी ए वाला आपका सिग्नल जीरो होता है, बी वाला सिग्नल ऑन करते हैं, बी को वन करते हैं, तो जीरो और इंटू वन, तो यहाँ पर देखिए ए को जीरो किया इंटू बी को वन किया, तो वाई का मान क्या होगा, जीरो में वन का गुणा करोगे, मल्टीप्लाई करोगे तो जीरो हो जाएगा। इस कंडीशन में ये परिपथ क्या है, ऑफ कंडीशन। अगर जीरो आता है तो ऑफ कंडीशन होता है, जीरो आता है तो ऑफ कंडीशन होता है। वहीं पर हमने क्या किया, नेक्स्ट कंडीशन में इसमें किया, अगर हमने ए को वन कर दिया और बी को जीरो कर दिया, ए को वन कर दिया, बी को जीरो कर दिया, मिल बीच में ये मल्टीप्लाई का चिन्ह। अब इस कंडीशन में क्या होगा, जीरो होगा, ये भी ऑफ कंडीशन होगा। क्यों सर? क्योंकि जीरो में वन का या वन में जीरो का गुणा करें तो आपका जीरो ही आता है। तीसरी चीज, अगर मान लीजिए आपको यहाँ पर वन में वन का गुणा कर दिया जाए, वन में वन का गुणा कर दिया जाए तो ये क्या होगा, वन में वन का गुणा करिए तो ये क्या होगा, वन होगा। आपको मालूम है वन में वन का गुणा करेंगे तो वन होगा, मतलब ए वाले को भी हमने सिग्नल दे दिया, बी वाले को भी सिग्नल दे दिया, दोनों को सिग्नल दिया, तो ये ए और बी मिलकर क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। डब्बे के अंदर एक एक डाला यहाँ से, एक डाला यहाँ से, दोनों मल्टीप्लाई होकर निकलेंगे तो वन होगा। और ये एक सिंगल कंडीशन होगा आप आन वाला, ये सिंगल कंडीशन होगा आन वाला। ये आपकी पूरी की पूरी सत्यता सारणी है एंड गेट की। नोट करिए इसे, आप लोगों को समझ में आ रहा है ना आप लोगों को? कुछ नहीं है इसमें, वन में वन की आपको गुणा भाग सिखाना है। यहाँ पर वन में वन की गुणा हो रहा है तो क्या हो रहा है आप देख रहे हो, वन में वन का भाग हो रहा है तो क्या हो रहा है, अरे जोड़ हो रहा है तो क्या हो रहा है आप देख रहे हो। नहीं समझ में आया ना, नॉट गेट समझना पूरा समझ में आ जाएगा, ठीक है। देखिए नॉट गेट में क्या होता है, नॉट गेट में एक चीज ध्यान देना, अगर एक के ऊपर बार लग जाता है तो एक का उल्टा क्या हो जाता है, जीरो। अगर जीरो के ऊपर बार लगेगा तो जीरो का उल्टा एक हो जाएगा। इस बात को ध्यान रखना, इसका यूज होगा यहाँ पर। अगर एक के ऊपर बार होगा तो उसका मान जीरो हो जाता है, अगर जीरो के ऊपर बार होता है तो उसका मान क्या हो जाता है, वन हो जाता है। जिसके ऊपर बार लग जाता है तो उसका उल्टा हो जाता है। अगर एक के ऊपर बार लगता है तो उसका मान जीरो होगा, अगर जीरो के ऊपर बार लगता है तो उसका मान वन होगा। यानी अगर जीरो के ऊपर बार लगता है तो उसका मान वन होगा, अगर एक के ऊपर बार लगता है तो उसका मान जीरो होगा। नॉट गेट की बात करें, उसका नॉट गेट की प्रतीक की बात करें, प्रतीक, इसका प्रतीक की बात करें तो इसकी प्रतीक इस प्रकार से होती है। यहाँ पर एक देखिए, यहाँ पर एक बड़ा सा गोला होता है और ये नॉट गेट का पहचान होता है। आगे अभी आप लोग देखोगे ये बड़ा सा गोला होता है, इसमें कोई दो सिग्नल नहीं होता, इसमें केवल एक सिग्नल होता है ए, और यहाँ पर आउटपुट वाई होता है। एक सिग्नल ये होता है और आउटपुट यहाँ पर वाई होता है नॉट गेट में, ठीक है। इसकी बुलियन व्यंजक की बात करते हैं, बुलियन व्यंजक की बात करते हैं, किसका, बुलियन व्यंजक की बात करते हैं, बुलियन व्यंजक क्या होगा इसका, इसके बुलियन व्यंजक की बात करते हैं तो y is equal to क्या हो जाएगा, ए के ऊपर बार। कहीं कहीं पे ए के ऊपर डैश भी आपको बुक में देखने को मिलेगा, तो दोनों सही होता है, लेकिन मैं ए के ऊपर बार यूज करता हूँ। ए के ऊपर बार का मतलब क्या हुआ, अगर वन इसमें डालते हो तो वन का उल्टा हो जाएगा, बार लगकर जीरो हो जाएगा। अगर जीरो डालते हो तो जीरो का बार लगेगा तो वन हो जाएगा। ये बुलियन व्यंजक का ये आपका निर्गत और आउटपुट सिग्नल हो गया। अगर इसकी सत्यता सारणी की बात करें, सत्यता सारणी, सत्यता सारणी की बात करें तो क्या होगा, देखिए यहाँ पर ये होगा और यहाँ पर आपका y होगा, ठीक है, ये होगा और यहाँ पर y होगा। A के लिए अगर किसी का मान वन है तो y के लिए जीरो हो जाएगा, अगर a के लिए जीरो है तो y के लिए वन हो जाएगा। क्यों होगा, a के ऊपर अगर बार लग जाएगा तो उसका मान जीरो हो जाता है, अगर a के लिए वन है तो वन के ऊपर बार का मान क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। अगर यहीं पर a का मान जीरो है तो जीरो के ऊपर बार का मान वन हो जाता है। तो इस बात को समझना, ये आपका सत्यता सारणी किसके लिए हो जाएगा, नॉट गेट के लिए। एग्जाम में सत्यता सारणी तक क्वेश्चन पूछता है, ग्राफ से क्वेश्चन नहीं पूछता है। मैं ये नहीं देखा हूँ अभी तक कहीं पे ग्राफ से क्वेश्चन पूछा है, एक दो साल के छोड़कर। मुझे नहीं लगता है ग्राफ से क्वेश्चन पूछा जाएगा, इसलिए मैं ग्राफ पर इसके फोकस नहीं कर रहा हूँ। वैसे इसका ग्राफ ही बनाना बहुत ही आसान है, बहुत आसान है, लेकिन मैं नहीं फोकस कर रहा हूँ, जाने दीजिए, ग्राफ के चक्कर में मत पड़िए, ठीक है। आप उन्हीं चीज़ों को पढ़िए जो लिमिटेड चीज़ें हैं और सही चीज़ें हैं, जो आपके एग्जाम में सीधे आती हैं। ये आपको तीनों गेट समझ में आया कि नहीं आया, एक बार फटाफट आप लोग स्क्रीनशॉट लेना ले लो, एक साथ आपको समझ में आ जाएगा। देखिए तीनों का अगर कंपेरिजन करें तो इसके बुलियन व्यंजक क्या होता है, y is equal to A plus B, और इसका बुलियन व्यंजक क्या होता है, y is equal to A dot B, और इसका बुलियन व्यंजक क्या होता है, y is equal to A का बार, ठीक है। ये तीनों का तीनों बुलियन व्यंजक याद कर लेना। अगर इसकी सिंबल की बात करें तो ये होता है, इसका सिंबल डी आकार का होता है क्योंकि लास्ट में डी होता है, और इसका सिग्नल यहाँ पर जीरो होता है, जीरो मतलब यहाँ पर आपका एक नॉट लगा होता है क्योंकि इसमें बीच में ओ है, तो ओ का संति यहाँ पर नॉट लगा होता है। ये नॉट गेट का प्रतीक है, ये नॉट गेट का प्रतीक है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम लोग इसको रब करते हैं, ये नॉर गेट को रब करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर हम लोग बनाते हैं नैंड गेट, ठीक है। क्या नैंड गेट, क्या बनाते हैं, नैंड गेट, नैंड गेट। इसमें यहाँ पर हम लोग बनाते हैं नैंड गेट, जो कि आपका चौथा गेट है, N A N A N D, NAND gate, ठीक है। नैंड गेट के बारे में देखते हैं, N A N E D, NAND gate के बारे में देखते हैं, ठीक है। बहुत पहले क्या हुआ करता था, यहाँ से सीधे ऐसे भी पूछ, पूछा करता था कि नैंड गेट कैसे प्राप्त करोगे। प्राप्त करने के लिए ट्रांजिस्टर के द्वारा इसे प्राप्त किया जाता है, तो ट्रांजिस्टर के द्वारा कैसे प्राप्त करोगे यह भी पहले पूछा करता था, लेकिन अब नहीं पूछता है Board Exam, ठीक है। अब नहीं पूछता है तो हम लोग पढ़ेंगे भी नहीं, क्यों जरूरी है पढ़ने के लिए जब पूछता ही नहीं है तो, ठीक है। जब नहीं पूछता तो हम लोग क्यों पढ़ेंगे बताइए, ठीक है। तो हम लोग नैंड गेट के बारे में जानते हैं, क्या होता है नैंड गेट, कैसे नैंड गेट कार्य करता है, ठीक है। देखिए नैंड गेट जो होता है इसमें आपका एक एंड गेट एक नॉट गेट, ये दोनों को मिला देते हैं तो नैंड गेट बन जाता है। बात समझ में आई? पहले नैंड गेट, पहले एंड गेट को लगाते हैं, फिर नॉट गेट को लगाते हैं, दोनों को मिला देते हैं तो नैंड गेट बन जाता है। कैसे बनता है देखिए, सबसे पहले आपका एंड गेट होता है plus not gate is equal to NAND gate, ठीक है। देखिए एंड गेट में आपका इस तरह से होता है एंड गेट का सिंबल, ठीक है। यहाँ पे दो सिग्नल है, ए और बी, ये आपका एंड गेट का सिग्नल है, ठीक है। और साथ में ये जो वाई निकलता है ये आपका नॉट गेट में चला जाता है इस तरह से। तो यहाँ पर जो वाई डैश निकलता है ये आपका नैंड गेट के थ्रू निकलता है, ठीक है। अब देखिए अगर इसकी बुलियन व्यंजक की बात करें, इसका प्रतीक कुछ और होता है, उसको हम बात करेंगे। सबसे पहले बुलियन व्यंजक की बात कर लेते हैं। बुलियन, बुलियन व्यंजक, बुलियन व्यंजक की बात करें तो कैसे बुलियन व्यंजक लिखते हैं। देखिए एंड गेट की बुलियन व्यंजक क्या होता है, y is equal to A dot B होता है। अरे मैं अभी अभी आपको बताया था y is equal to A dot A dot B, ये एंड गेट का बुलियन व्यंजक होता है। और ये आपका y का वैल्यू हो गया। और ये नॉट गेट का बुलियन व्यंजक क्या होता है, y डैश का वैल्यू, ये जो y है इसके बार के बराबर होगा, यानी y dash is equal to y के बार या y के ऊपर बार, इस इक्वल टू क्या हो जाएगा, a डॉट बी का बार, a डॉट बी का बार, ये होगा। यानी कि इसमें अगर a डॉट बी का मान जीरो आता है, a डॉट बी का मान जीरो आता है, अगर a डॉट बी का मान जीरो आएगा तो इसके ऊपर बार लग जाएगा और ये वन बन जाएगा। अगर a डॉट बी का मान वन आएगा तो इसके ऊपर बार लग जाएगा और ये जीरो बन जाएगा। इस बात से समझे आप लोग, ये होता है यहाँ पर, ठीक है।
अब हम लोग क्या करते हैं, इसका असली सिंबल बनाते हैं। इसका प्रतीक क्या होगा, प्रतीक देखिए इसका प्रतीक क्या होता है। इसका जो प्रतीक होता है आपका इस प्रकार से होता है। ये मैं एंड गेट से उठा लिया, ठीक है, इसको मैं एंड गेट से उठा लिया, और लास्ट का ये गोला, ये गोला मैं उठा लिया यहाँ पर नैट गेट के लिए, तो ये आपका वाई डैश के बराबर होगा, ये बी और वाई डैश के बराबर होगा। ये आपका सिंबल एंड गेट के लिए उठा लिया, और ये आपका सिंगल नॉट गेट के लिए उठा लिया, और ये जो गोला है आपका यहाँ पर लग गया। तो ये पूरा सिंबल किसका है, प्रतीक है एंड गेट के लिए, नैंड गेट के लिए प्रतीक है। किसके लिए प्रतीक है, नैंड के लिए प्रतीक है, ठीक है। और इसका बुलियन व्यंजक क्या हो जाएगा, y is equal to A dot B का बार, ये इसका बुलियन व्यंजक हो जाएगा। अब इसकी सत्यता सारणी कैसे बनेगी सर, देखिए सत्यता सारणी कैसे बनेगी, ये आता है बात, सत्यता सारणी कैसे बनेगी। तो मैं इसका सत्यता सारणी बना रहा हूँ, ध्यानपूर्वक देखना आप लोग, इसको हम रब करके बना रहा हूँ, ठीक है। चीज़ें बहुत आसान है, अगर आप समझोगे तो समझ में आएगा। देखिए सत्यता सारणी कैसे बनेगी, इधर से हम लोग आलू डालते हैं, उधर से सोना निकालते हैं। कुछ लोग कहते ऐसे ना, कौन कहा था बताइए एक बार कमेंट बॉक्स में। इधर से आलू डालें, उधर से सोना निकालें, ठीक है, कौन कहा था ऐसा। देखिए यहाँ पर आपका ये देखिए ये हो गया, और ये बी हो गया, और ये ए डॉट बी हो गया, और ये आपका ए डॉट बी का बार हो गया। अगर ए पर आप जीरो लगाते हैं, ए पर जीरो लगाते हैं और बी पर वन लगाते हैं तो आपका क्या होगा, ए डॉट बी का मान क्या होगा, जीरो इंटू वन का मान क्या होता है, जीरो होता है, तो जीरो होता है। और जीरो के ऊपर बार लग गया तो क्या होगा, जीरो के ऊपर बार लग गया तो क्या होगा, वन हो जाएगा, और ये वाई का मान हो गया। बुक में आपके ऐसे नहीं दिया होगा, बुक में आपका डायरेक्ट यहाँ पर वन लिख दिया होगा, लेकिन मैं आपको समझने के लिए दो स्टेप एक्स्ट्रा कर रहे हैं, ठीक है। ये आपका वाई है, एक मिनट, ये ए डॉट बी आपके लिए यहाँ तक जो आपका बनेगा ये आपका नैंड एंड गेट के लिए बनेगा, और ये आपका उसके ऊपर बार लग जाएगा तो एंड गेट नैंड गेट के लिए हो जाएगा। अगर मान लीजिए यहाँ पर ए का मान वन है, बी का मान जीरो है, तब पर भी आपका जीरो आएगा, और जीरो के ऊपर बार लगेगा तो ये भी वन हो जाएगा, और ये कंडीशन क्या कहलाएगा, ऑन कंडीशन कहलाएगा। इसी तरह से यहाँ पर समझना, ए के लिए अगर मान लीजिए आपका वन है और बी के लिए भी वन है, तो ये दोनों वन वन मिलकर क्या हो जाएंगे, ए डॉट बी का वन वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और वन के ऊपर बार लगता है तो इसका मतलब क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। मैं आपको बताया यहाँ पर वन के ऊपर बार लगता है तो जीरो हो जाता है, ठीक है। इसके बाद मान लीजिए ए के लिए भी जीरो है, बी के लिए भी जीरो है, तो सर इसके लिए भी जीरो ही होगा, लेकिन जीरो के ऊपर अगर बार लगता है तो इसका वैल्यू वन हो जाता है। तो ये आपका जो सत्यता सारणी बना है ये आपका किसके लिए बना है, आप इसे बीच वाले को मिटा भी सकते हो। यह आपका जो सत्यता सारणी बना है नैंड गेट के लिए बना है, नैंड गेट के लिए बना है, और नैंड गेट का सिंबल ये होता है। लिख दीजिए आप सभी लोग इसे। क्यों होता है आपको मैंने बताया। देखिए जीरो है वन है तो इसका डॉट प्रोडक्ट करोगे, जीरो इंटू वन करोगे तो जीरो होगा, लेकिन यहाँ पर ए डॉट बी का बार है, बार करोगे तो क्या हो जाएगा, जीरो का बार उल्टा वन हो जाता है, वन का बार जीरो हो जाता है, तो ये उसका उल्टा हो जाएगा। समझ में आ रही है आप लोगों को नैंड गेट? गेट समझ में आ रही है ना? इसमें बस जीरो बार बार जीरो करना है। ये आप लोग सोच रहे हो सर ये क्या पढ़ा रहे हो, वन वन टू होता है तो यहाँ पर जीरो कर दे रहे हो। किसी को वन प्लस वन कितना होता है, आप कहोगे टू, वो कहेगा टू, आप कहें नहीं वन होता है। कौन बताया? पंकज सर ने बताया, ऐसा कहोगे ना। लेकिन होता है ऐसा, ये बुलियन व्यंजक में होता है, सॉरी बाइनरी नंबर में होता है। आप लोग one plus one is equal to two कहाँ पे पढ़ते हो? ये पढ़ते हो आप लोग डेसिमल फ्रैक्शन में, लेकिन बाइनरी नंबर में one plus one is equal to one होता है। कोई आश्चर्यचकित चीज़ वाला चीज़ नहीं है, बात को समझना आप लोग, ठीक है। अब हम लोग पढ़ेंगे नॉर गेट के बारे में। किसके बारे में पढ़ेंगे? नॉर गेट के बारे में, ठीक है। तो हम इसे रब करें नैंड गेट की। अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं नॉर गेट के बारे में। देखिए नॉर गेट, देखिए नॉर गेट जो होता है आपका or gate plus not gate से मिलकर बनता है, तो ये आपका बन जाता है नॉर गेट। अगर इसकी सर्किट डायग्राम की बात करें, इसका अगर देखें तो नॉर गेट के लिए ऐसा सिग्नल होता था ना इस तरह से, तो नॉर गेट का ये सिग्नल हो गया ए और बी जो कि इंटर कर रहे हैं। नॉट गेट के लिए आपका यहाँ पर देखिए वाई आ रहा है, ठीक है। नॉट के लिए क्या होता है आपका सिंबल इस तरह से होता है, आगे जीरो होता है और ये वाई डैश हो जाता है या वाई के बार हो जाता है, मतलब जो भी इसमें जाता है बार होकर जाता है उसका उल्टा हो जाता है। फाइनली ये तो सिंबल ये दोनों का अलग अलग हो गया, लेकिन बात करें इसकी बुलियन व्यंजक की बात करें तो और गेट के लिए बुलियन व्यंजक क्या होता है, ए प्लस बी होता है, मैंने आपको बताया था, ठीक है। आर गेट के लिए बुलियन व्यंजक ए प्लस बी होता है। नॉट नॉर के लिए क्या हो जाएगा, इसके ऊपर नॉट लग जाएगा, यानी इसके ऊपर एक पाई घिस दोगे, इसका उल्टा कर दोगे तो आपका ये नॉट गेट का, नॉर गेट का बुलियन व्यंजक बन जाएगा, ठीक है। तो आइए नॉर गेट का प्रतीक पहले समझते हैं। देखिए प्रतीक इसका क्या होता है, प्रतीक, प्रतीक इसका होता है इस तरीके से। ये सामने वाला तो आपका हो गया नॉ नार गेट, आर गेट, और यहाँ से बाहर निकलेगा आपका इस तरह से। यहाँ पे एक जीरो बनाना जरूर बनना, अगर जीरो नहीं बताओगे तो ये नॉर गेट हो जाएगा, जीरो बना दोगे तो ये आपका नॉर गेट हो जाएगा, जीरो नहीं बताओगे तो, तो ये आर गेट हो जाएगा, ये जीरो। अगर जीरो बना दोगे तो ये नॉर गेट हो जाएगा, ये आपका वाई होगा, ठीक है, ये आपका वाई होगा। अगर इसकी बुलियन व्यंजक की बात करें, बुलियन व्यंजक की बात करें तो होता है y is equal to A plus B का bar, y is equal to A plus B का बार। इसका बुलियन व्यंजक क्या होता है, y is equal to A plus B का बार होता है, ठीक है। अगर इसकी सत्यता सारणी की बात करें, सत्यता सारणी, अब तो आप लोगों को सत्यता सारणी बनाने आ गई होगी ना। सत्यता सारणी में ए लेंगे, बी लेंगे, फिर यहाँ पर वाई लेंगे, y is equal to A plus B ले लेंगे, और यहाँ पर y पूरा फाइनली लेंगे, यहाँ पर y डैश लिए हैं, a प्लस बी का फिर बार करेंगे तो फाइनली यहाँ पर ये आ जाएगा, यहाँ पर ए प्लस बी का बार फाइनली यहाँ पर आंसर आएगा। अगर y का a का वैल्यू वन है, b का वैल्यू जीरो है, ठीक है, तो a प्लस बी क्या हो जाता है आपका वन हो जाता है। मैंने आपको बताया था अगर वन प्लस जीरो करोगे तो वन होगा, ठीक है, लेकिन वन के ऊपर अगर बार लगा दोगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। वन के ऊपर अगर बार लगा दिए तो ये आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। मान लेते हैं यहाँ पर ए आपका ए जीरो हो गया, बी वन हो गया, तो ए प्लस जीरो प्लस वन करोगे यहाँ पर क्या होगा, वन होगा, और वन के ऊपर जब बार लगाओगे तो ये आपका जीरो हो जाएगा, ठीक है। इसी प्रकार से मान लेते हैं ये ए भी जीरो है, बी भी जीरो है, दोनों जीरो है, जीरो प्लस जीरो करोगे तो ये वैल्यू जीरो हो जाएगा, और जीरो के ऊपर जब बार लगाओगे तो ये वैल्यू वन हो जाएगा, ये वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसी प्रकार से अगर ये वैल्यू वन है और बी भी वन है, अगर वन प्लस वन करते हो तो टू नहीं होता है, मैंने आपको बताया वन प्लस वन करते हो तो वन होता है, तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी, और वन के ऊपर जब बार लगाओगे तो ये वन का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, और ये आपका बन गया सत्यता सारणी नॉर गेट के लिए, सत्यता सारणी नॉर गेट के लिए। और बुलियन व्यंजक नॉर गेट के लिए क्या होता है, y is equal to A plus B के ऊपर बार। देखिए पांच गेट ही नहीं होते, अगर आप जाओगे आगे इंजीनियरिंग वगैरह में पढ़ोगे तो और गेट्स होते हैं, और इस गेट्स का प्रयोग आपके मोबाइल फ़ोन्स में किया गया है, कंप्यूटर्स में किया जाता है, जितने भी इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स बनते हैं सब में किया जाता है। और कैसे किया जाता है ये भी सब इंजीनियरिंग का टॉपिक्स है, आपको अभी पढ़ाकर हम क्या करेंगे।
इतना पढ़ लो, इससे बाहर Board Exam में नहीं आएंगे और आज के इस लेक्चर से 5 नंबर तैयार हो जाएंगे। मैं थियरी नहीं लिखाया हूँ यहाँ पर, थियरी मुझे मालूम है आप सभी लोग लिख लोगे, सभी लोग थियरी लिख लोगे, मुझे पूरा विश्वास है। और बुलियन व्यंजक सबका याद कर लेना, बुलियन व्यंजक इसलिए याद कर लेना क्योंकि बुलियन व्यंजक पूछा जाता है, सबका इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बुलियन व्यंजक आप सभी लोग याद कर लेना। आज तो आज की इस लेक्चर में बस इतना ही, मुझे उम्मीद है आप लोगों को समझ में आया होगा और ये एग्जामिनेशन कैप्सूल आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद आप सभी को।